Hey guys, so recently हम गए Hanumangarh एंड इस वीडियो में uh, मैं शेयर करूंगी अपना दिन का रूटीन जो हम वहाँ पर करते हैं। Hanumangarh में जैसा कि आप लोग जानते हैं कि uh, मेरा मायका भी वहीं पर है और ससुराल भी uh, Hanumangarh में ही है। सो uh, ये फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम uh, उठते ही मॉर्निंग वॉक करने चले जाते हैं। हमारे घर के सामने ही गार्डन है। सो बच्चे भी कर रहे हैं, उनकी दादी है और हम सब मॉर्निंग वॉक कर रहे हैं। इस वीडियो में मैं अपना पूरा दिन का रूटीन शेयर करूंगी जितना हो सके। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Rajasthan में cold wave चल रही है, सो उसके चलते हमें इतना ज़्यादा टेम्परेचर एक्सपेक्टेड नहीं था, थ्री डिग्री तक हो रहा था वहाँ पे। एंड डे की शुरुआत हमने की ड्राई फ्रूट्स के साथ। एंड जो बच्चे हैं वो सिर्फ इसमें से किशमिश ही खाते हैं, तो उनके लिए एक्स्ट्रा किशमिश हम भिगो देते हैं। और uh, जैसे नन्नू आपके सामने ये खा रहा है। एंड then mummy ये पानी बनाती हैं, इसमें एट टू नाइन पत्ते डालती हैं वो कोई अलग अलग तरह के। एंड करेला होता है और बहुत कुछ इसमें है मिक्स। तो ये हेल्दी ड्रिंक आप समझ सकते हैं, वो डायबिटिक पर्सनस के लिए बनाती है, बट कोई भी इस ड्रिंक को ले सकता है। बट ये बहुत कड़वा है और मुझे भी दिया जाता है ज़बरदस्ती। एंड नन्नू एज़ यूजुअल देखिए अपनी किशमिश खा रहा है। एंड ये दो से तीन कटोरी किशमिश खा जाता है, तो अच्छा है, that's good. And then उसके बाद चाय टाइम, क्योंकि चाय के बिना तो शुरुआत हो ही नहीं सकती दिन की। सो ये चाय अदरक वाली चाय हम पी रहे हैं एंड फुल ऑन अदरक। देखिए पहले मुझे चाय बनानी नहीं आती थी, धीरे धीरे अब मुझे चीज़ें आ गई है, खाना बनाना, चाय बनाना। एंड uh, ये हमने बनाई है तीन कप चाय।
भाई जी पंजाबी कब कभी भी छोटे कपों में चाय नहीं पीवे, मतलब मग चल रहे हैं।
एंड हाँ, आप बोलोगे कप बहुत बड़े हैं, बट इसके साथ इसमें बच्चों की चाय भी है और वो ब्रेड से चाय वगैरह लेते हैं, तो इसलिए ख़त्म हो जाएगी। एंड then हमने बनाई बेसन की रोटी। हमने नहीं, मेरी सासू माँ ने, मेरी मम्मी ने बनाई बेसन की रोटी। एंड इसमें क्या था जो और उसके साथ ये है चटनी, ठीक है, ये है चने की चटनी। इसकी रेसिपी आ, मैं शेयर करूँगी। उसके बाद थोड़ा धूप निकल जाती है तो हम बाहर बैठे हैं, आ, घर में बाहर जहाँ धूप आती है तो वहाँ बैठ जाते हैं थोड़ी देर। और ये मैं हूँ, आप देख सकते हैं। और देखिए वो जो मास्क की वीडियो थी उसमें मास्क थोड़ा अफेक्टिव ज़रूर था, लास्ट में जो चारकोल मास्क था मास्क था। Then उसके बाद बच्चे आ गए फिर से गार्डन में नहा धो के तैयार होके, क्योंकि गार्डन में धूप थी। एंड then ये झूलों पे इंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे हमारे पास कोई काम ही नहीं होता है, तो हम सिर्फ यही करते हैं। कभी गार्डन में चले गए, कभी ऊपर चले गए। और ये ऊपर के नाम से याद आया है मेरा रूम। सो ये मेरा रूम है, हम यहाँ पे आके रहते हैं, जब भी आते हैं हम इस रूम में रहते हैं। एंड मम्मा और सब लोग नीचे रहते हैं। And so this is our room and Hanumangarh में। एंड Ahmedabad में uh, अपना होम टूर मैं आपको जल्दी दूंगी। एंड uh, ये मैं हूँ और मेरा वेट धीरे धीरे लूज़ हो रहा है। और ये टेरेस है, अब देखिए धूप कितनी आती है यहाँ पे।
एंड यहाँ पे ज़रूरत भी है, देखिए बहुत टाइम बाद धूप निकली है आज। नॉर्थ इंडिया में वैसे भी बहुत ज़्यादा कोल्ड मौसम चल रहा है। मैंने कुछ शॉर्ट्स शेयर किए थे जिसमें आप देख सकते थे कि कितनी ज़्यादा फोगिंग थी रास्ते में। एंड then अमन फिर से हाइबरनेशन में चला गया है। उसके बाद जिंजर टी, हाँ चाय पी, रोटी खाई, उसके बाद जिंजर टी, खाना पचा लो, है ना, तो वो भी ज़रूरी है। फिर हमने यहाँ जिंजर टी ली। नन्नू सो गया है क्योंकि वो नहा धो के सो जाता है, सो जाता है एक बार। एंड then उसके बाद हम बनाएंगे Sarson ka saag. तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी रेसिपी दिखाऊंगी। तो ये पालक है, बथुआ है, दो गुट्टी पालक है, एक गुट्टी बथुआ है। एंड then सबसे पहले हमने साग को कट करके और इसमें वाटर में बॉईल कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा पानी नहीं लेना है, नॉर्मल पानी लेना है। उसको बॉईल करेंगे साग को, जितना भी साग है। तो दो गुट्टियाँ साग था तो वो मैंने कट कर दिया था, तो बाद में मम्मी ने उसको वॉश किया और फिर हमने उसको चढ़ा दिया गैस पे।
इसमें अभी सारा साग है ना?
एंड अब इसको सीटी लगानी है, एक या दो सीटी आप लगाओगे इसको। नमक डाल दीजिए इसके अंदर एंड सॉल्ट आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। बीच में मैंने ब्रेड पकौड़ा बनाया क्योंकि नन्नू उठ गया था तो पालक पड़ा था, तो मैंने उसके लिए ब्रेड पकौड़ा बनाया, बट उसको ब्रेड पकौड़ा नहीं खाना था, उसको खानी थी फ्रूट चाट।
क्या खा रहे हो? कैसे खा रहे हो? खा के दिखाओ। खाओ नानू।
तो उसकी दादी फ्रूट्स कट कर रही थी पनीर के साथ एंड उसने वो फ्रूट चाट खाई।
चार मिनट, ठीक है।
Then यहाँ पे पालक जो है उसको विसल्स आए, टू विसल के बाद। एंड then उसी कुकर में हमने चढ़ा दिया थोड़ा सा पानी ऐड करके पालक। तो पहले हमने आ, साग को बॉईल किया, then पालक को अलग से बॉईल किया हल्का सा एक दो विसल्स के आ, मुताबिक। Then कुछ चिलीज़ डाली पालक में एंड चिली डाली, नमक स्वाद अनुसार एंड मिर्ची डाल दी इसमें पालक में। एंड ये जो साग है वो इसमें डाल देंगे हम वापस से, थोड़ा सा पालक हो जाए। इससे क्या होता है वो ग्रीन रहता है। एंड then ये लगाया है इन्होंने, आटा डालते हैं, पता नहीं क्या करते हैं, बट आटा डाला है। Then करी पत्ता डाला है, कई लोग बेसन भी मिलाते हैं उसकी जगह, करी पत्ता मिलाया है। एंड ये साग को बिल्कुल अच्छे से ग्राइंड कर देना है। Then उसमें तड़का लगा दो, तड़का अपने अपने हिसाब से लगाते हैं। और आप रात का व्यू देखिए कितनी ज़्यादा धुंध है, है ना। और हम जब आए थे तो बहुत डेंजरस मौसम था।